नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, केमोन आछे, केम छो। मैं रवि रंजन आपका big faction के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने व्यूज़ comment box में ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर।
सो दोस्तों, आज का हमारा विषय है amazon dot in पे सेलर अकाउंट या फिर मर्चेंट अकाउंट को सक्सेसफुली रजिस्टर करना।
account launch करने के लिए आप अपने ब्राउज़र पे जाएं और seller central dot Amazon dot in type करें, जिससे कि एक पेज ओपन होगा जहां पे लॉगिन या स्टार्ट सेलिंग का ऑप्शन आप देख सकते हैं। स्टार्ट सेलिंग ऑप्शन पे आप क्लिक करके आप नेक्स्ट पेज की तरफ बढ़ें, जहां पे आपको एक नीचे एक ऑप्शन आ रहा होगा क्रिएट your Amazon account. उस पर क्लिक करने के बाद आपका नाम, phone number, email ID and password देने की जगह आप देख सकते हैं एक फॉर्म खुल चुका है जहां पे आप अपनी डिटेल्स मेंशन करेंगे and after mentioning the details continue button को प्रेस करेंगे। तो यहाँ दोस्तों आपको दिखाने के लिए एक सेलर की डिटेल्स यहाँ पे मेंशन की जा रही है, उसमें पासवर्ड अभी डाला जा रहा है। पासवर्ड डालने के बाद आप देख सकते हैं कंटिन्यू बटन को प्रेस करेंगे, फिर वो कैप्चा के पेज पे चला जाएगा। ये कैप्चा के पेज पे जैसे वो मेंशन किया रहेगा, स्मॉल कैरेक्टर्स या कैपिटल कैरेक्टर्स या न्यूमेरिक कैरेक्टर्स, वैसे ही एग्जैक्टली डाल के कंटिन्यू बटन को प्रेस करेंगे, जिससे कि हमारे रजिस्टर्ड फोन नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा। उस सिक्स डिजिट का ओटीपी जाने के बाद वो सिक्स डिजिट का ओटीपी यहाँ मेंशन करेंगे and create your Amazon account पे प्रेस करेंगे, जिससे कि हमारा ईमेल आईडी और पासवर्ड सेव हो चुका होगा। एंड फिर यहाँ पे कंपनी स्लैश बिजनेस नेम डालेंगे, ये वही डिटेल्स यहाँ मेंशन होगी जो कि हमारे जीएसटीएन सर्टिफिकेट पे मेंशन होगी। वो मेंशन करने के बाद कंटिन्यू बटन पे प्रेस करें। यहाँ पे स्टोर नेम लिखने का ऑप्शन आ रहा है, अपनी प्राइमरी प्रोडक्ट कैटेगरी के चूज करने का ऑप्शन आ रहा है और साथ ही साथ आपका pin code and address mention करने का भी ऑप्शन आ रहा है। वो मेंशन करने के बाद आप कंटिन्यू बटन पर प्रेस करें और देख सकते हैं कि यहाँ पे आपकी एड्रेस इंटर हो चुकी है। इंटर करने के बाद आप देख सकते हैं थ्री आपको ऑप्शंस आ रहे हैं, choose your shipping method. So आपकी जो भी शिपिंग मेथड होगी वो आप चूज कर सकते हैं। जहां पे आप देख सकते हैं हम लोग ने amazon ईजी शिप की मेथड चूज की है, जिससे कि आपके लोकेशन पे amazon की ईजी शिप वाले लोग आके पिकअप एंड इजी रिटर्न्स कर सकते हैं, जिससे आपको हैसल फ्री बिजनेस रहेगा आपका। वो स्टेप बढ़ने के बाद टू स्टेप वेरिफिकेशन का प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है। वो अगर आपका ये ऑनलाइन फ्रॉड से बचने के लिए स्टेप है, अगर आपका ईमेल आईडी या फिर पासवर्ड भी किसी के पास चला गया है सो वो विदाउट ओटीपी इसको नहीं ओपन कर सकता है, इसलिए स्टेप बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर आप डालने के बाद कंटिन्यू बटन प्रेस कर रहे हैं, फिर से एक वेरिफिकेशन के लिए सिक्स डिजिट की ओटीपी जाएगी, उस ओटीपी को यहाँ डाल के आप कंटिन्यू प्रेस कर रहे हैं, जिससे कि कभी भी कोई लॉगिन करने की कोशिश करेगा उसके पास ओटीपी जाएगी। विदाउट ओटीपी इस नंबर पे लेने के बाद कोई भी अकाउंट लॉगिन नहीं कर सकता है। सो, ये एक amazon की तरफ से एक सेफ्टी फीचर दिया गया है ताकि किसी भी सेलर के साथ कोई भी फ्रॉड ना हो। और साथ ही साथ देख सकते हैं सब डालने के बाद टू स्टेप बटन को प्रेस कीजिए। After that tax details mention करने का ऑप्शन आएगा, जहां पे आप अपना tax details, GST number, PAN card, legal name mention करने के बाद नेक्स्ट बटन को प्रेस करेंगे। ये जीएसटी नंबर और पैन कार्ड वही डिटेल्स होनी चाहिए जो आपके जीएसटी एंड सर्टिफिकेट पे मेंशन्ड हो। ये करने के बाद आपकी स्टेप जो यहाँ पूरी हो जाती है, आपको लिस्टिंग करनी है। ये पांच डिटेल्स आपको फिल करनी है, जैसा आप देख सकते हैं shipping details, bank account details, tax details, product tax code and signature को यहाँ आपको अपलोड करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ बैंक डिटेल्स अपलोड की जा रही हैं। यहाँ पे बैंक डिटेल्स आप भी आप अपना बैंक डिटेल्स मेंशन कर सकते हैं जिस पे आपको amazon की पेमेंट चाहिए। माइंड यू कि बैंक डिटेल्स डालते समय प्लीज़ इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि सही डिटेल्स आप यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि अगर गलत डिटेल्स आप डालेंगे तो ट्रांसफ़र आपके बैंक अकाउंट पे नहीं हो पाएगा, जिससे कि फिर परेशानी आपको हो सकती है। यहाँ पे आप प्रोडक्ट टैक्स को डिटेल्स डाल सकते हैं, सिग्नेचर यहाँ अपलोड करें डिजिटल सिग्नेचर, और फिर ऊपर स्टार्ट सेलिंग ऑप्शन पे जाके लिस्टिंग करके आप अपने अकाउंट को लॉन्च कर सकते हैं। सो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं।